तमिलनाडु के मदुरई जेल में तीन महीने से बंद youtuber manish kashyap के Bihar आने की उम्मीद पर Chennai Police ने एक बार फिर से पानी फेर दिया। सोमवार को बेतिया न्यायालय से पेशी के आदेश के बावजूद तमिलनाडु की Chennai police youtuber manish kashyap को लेकर Bihar नहीं पहुंची। तमिलनाडु में बिहारी श्रमिकों पर हमले की फर्जी वीडियो शेयर करने के मामले में manish kashyap चेन्नई के मदुरई जेल में बंद हैं और बेतिया के मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी के न्यायालय में आदेश के बावजूद manish kashyap को पेशी के लिए नहीं लाने पर सरकारी अधिवक्ता ने मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी से मदुरई पुलिस के खिलाफ अवमानना का मामला बनाने का अनुरोध किया है। बता दें कि मझौलिया के पारस पकड़ी स्थित भारतीय स्टेट बैंक के शाखा प्रबंधक के साथ दुर्व्यवहार करने और सरकारी कार्य में बाधा डालने के मामले में youtuber manish kashyap को बेतिया Court ने 26 जून को पेश होने के आदेश जारी किए थे। इस मामले में सीजीएम के न्यायालय की ओर से Chennai Police और मदुरई सेंट्रल कारा को निर्देशित भी किया गया था। बता दें कि इस पर मदुरई जेल के अधीक्षक ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से youtuber manish kashyap को बेतिया न्यायालय ने पेश कराने का अनुरोध किया था, जिससे Court ने इनकार कर दिया और 26 जून को हर हाल में यूट्यूबर को Bihar लाकर बेतिया में पेश कराने की बात कही थी। बता दें कि 17 मार्च 2023 को मझौलिया पुलिस ने इस केस में न्यायालय से कुर्की जब्ती करने के आदेश प्राप्त किए थे। कुर्की करने के लिए पुलिस पहुंची भी थी। फिर 18 मार्च को manish kashyap ने जगदीशपुर थाने में आत्मसमर्पण कर दिया था, क्योंकि तमिलनाडु के फर्जी वीडियो मामले में Bihar आर्थिक अपराध इकाई की पुलिस जांच कर रही थी। इसके बाद 29 मार्च को Chennai Police manish kashyap को तमिलनाडु ले गई। तब से यूट्यूबर मदुरई जेल में बंद है। जी हां, एक बार फिर से बता रहे हैं कि manish kashyap के Bihar आने की उम्मीद एक बार फिर से टूट गई है। सोमवार को बेतिया के मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी के न्यायालय में यूट्यूबर को पेश होने का आदेश दिया गया था। सीजेएम Court ने चेन्नई की मदुरई पुलिस को हर हाल में manish kashyap को पेश कराने के आदेश दिए थे। हालांकि इसके बावजूद Chennai Police manish kashyap को Bihar लेकर नहीं पहुंची। और वहीं बता दें कि तमिलनाडु में बिहारी श्रमिकों पर हमले के फर्जी वीडियो शेयर करने के मामले में manish kashyap चेन्नई के मदुरई जेल में बंद है और बेतिया के मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी के न्यायालय में आदेश के बावजूद भी manish kashyap को पेशी के लिए नहीं लाने पर सरकारी अधिवक्ता ने मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी से मदुरई पुलिस के खिलाफ अवमानना का मामला बनाने का अनुरोध भी किया है।